haryana board के दसवीं कक्षा के छात्रों का कल 26 तारीख को physical education विषय का अर्धवार्षिक परीक्षा का एग्ज़ाम है और इस एग्ज़ाम की तैयारी के लिए आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर physical education विषय का क्वेश्चन पेपर दिखाऊंगा और उसको सोल्व करवाऊंगा ताकि आप अपने एग्ज़ाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब मैं आपको क्वेश्चन पेपर दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, हाफ ईयरली असेसमेंट यानी कि अर्धवार्षिक परीक्षा का ये क्वेश्चन पेपर है। सितंबर 2024 के एग्जाम के लिए दसवीं कक्षा का है, physical education विषय है, 30 नंबर का पेपर आएगा। पहले ये इन्फॉर्मेशन आई थी कि जो आपके क्वेश्चन पेपर आएंगे वो 60 और 80 नंबर के आएंगे, लेकिन जो क्वेश्चन पेपर आए हैं वो पिछले क्वेश्चन, पिछले साल के जो क्वेश्चन पेपर डिज़ाइन थे उसके अनुसार आए हैं। और सबसे पहले यहाँ पर जो है क्वेश्चन पेपर के अंदर एक एक नंबर वाले क्वेश्चन आएंगे और पहला क्वेश्चन है इसके अंदर, स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मन निवास करता है, यह कथन किसका है, यानी कि ये बात किसने बोली है, तो ये बात बोली है अरस्तु ने। तो ऑप्शन ए जो है आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन है, वायु में नाइट्रोजन की मात्रा कितने प्रतिशत होती है, तो वायु के अंदर नाइट्रोजन की मात्रा होती है 78%। तो ऑप्शन सी जो है आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन है, एक संपूर्ण भोजन क्या है, तो दूध को जो है एक संपूर्ण भोजन माना जाता है, तो ऑप्शन बी जो है आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पानी द्वारा फैलने वाले रोग कौन से हैं, तो पानी द्वारा जो है ये सभी रोग फैलते हैं। हैजा भी होता है पानी की वजह से ही, दूषित पानी की वजह से, टाइफाइड भी होता है और पेचिस भी। तो ऑप्शन आंसर जो है ऑप्शन डी है। अगला क्वेश्चन है, द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे दिया जाता है, तो ये दिया जाता है कोच को। ऑप्शन ए जो है आंसर है। उसके बाद आएंगे यहाँ से दो दो नंबर वाले क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं, very short answer type question. और पहला क्वेश्चन है 2 नंबर के अंदर, कुपोषण किसे कहते हैं, आंसर देखें, जब किसी व्यक्ति को आवश्यक पौष्टिक तत्व उसके शरीर की आवश्यकता से कम मात्रा में मिले तो व्यक्ति धीरे-धीरे अस्वस्थ हो जाता है, इसे कुपोषण कहा जाता है। तो यहाँ पर यह बताया गया है कि अगर किसी व्यक्ति को उसकी शरीर की जो आवश्यकता है उस आवश्यकता से कम मात्रा में पौष्टिक तत्व मिले, यानी कि सभी विटामिनों की शरीर की पूर्ति ना हो, तो इस अवस्था के अंदर जो है धीरे-धीरे व्यक्ति बीमार हो जाता है और उसको फिर कुपोषित कहते हैं, यानी कि कुपोषण कहा जाता है इसी को। कुपोषण प्राय तब होता है जब व्यक्ति को प्राय पर्याप्त व संतुलित भोजन ना मिले, यानी कि कुपोषण तब होता है जब व्यक्ति को पर्याप्त मात्रा में यानी कि भरपेट भोजन ना मिले और संतुलित भोजन ना मिले। कई बार अनुचित भोजन लेने से तथा भोजन संबंधी गलत आदतों जैसे भोजन समय पर न लेना व एक ही प्रकार का खाद्य पदार्थ अधिक मात्रा में लेना आदि से भी कुपोषित, कुपोषण हो सकता है। तो यहाँ पर यह बताया गया है कि जो कई बार अनुचित भोजन लेते हैं, अनुचित भोजन का मतलब ये है कि जो जंक फूड है वो ज़्यादा लेते हैं और जिसके अंदर पोषण अधिक होता है उन भोजन को हम नहीं खाते हैं, तब भी जो है कुपोषण हो जाता है। या फिर भोजन संबंधी जो गलत आदतें हैं जैसे कि समय पर भोजन नहीं खाना या फिर एक ही तरह का भोजन जो है बार बार हर रोज़ एक ही तरह का भोजन खाते रहना, इसकी वजह से भी जो है कुपोषण होता है, क्योंकि भोजन जो है बदल बदल कर यानी कि अलग अलग तरह के भोजन करने चाहिए। इससे शरीर की और इसकी वजह से जो है अगर कुपोषित, जो व्यक्ति कुपोषित हो जाएगा यानी कि जिसको कुपोषण हो जाएगा, उसकी शरीर की जो का जो विकास है वो भी रुक जाएगा। शरीर की, शरीर को विभिन्न रोग लग जाएंगे, यानी कि जो शरीर है वो बीमार हो जाएगा, रोग लग जाएंगे, थकावट होने लगेगी और स्वभाव भी चिड़चिड़ा हो जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, रोग निवारक क्षमता या रोग प्रतिरोधक शक्ति क्या है, यानी कि इम्यूनिटी के बारे में बताना है। आंसर देखें, रोग निवारक क्षमता शरीर की वह आंतरिक शक्ति है जो हमारे शरीर में कीटाणुओं के प्रवेश को रोकती है तथा रोग से लड़ सकने योग्य बनाती है। यानी कि रोग निवारक क्षमता यानी कि जो हमारे शरीर की इम्यूनिटी है, शरीर की यह आंतरिक शक्ति है जो हमारे शरीर में कीटाणुओं के प्रवेश को रोकती है, यानी कि जो शरीर के अंदर जो बाहरी कीटाणु हैं उनको प्रवेश करने से रोकती है तथा शरीर को रोगों से यानी कि बीमारियों से लड़ने योग्य बनाती है। प्रत्येक व्यक्ति में शक्ति की मात्रा भिन्न भिन्न होती है, यानी कि हर एक व्यक्ति की जो इम्यूनिटी है, रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो अलग अलग होती है। यह शरीर के रक्त और तंतुओं में निहित होती है, यानी कि ये जो इम्यूनिटी होती है वो हमारे शरीर के रक्त में यानी कि खून में होती है और तंतुओं में। यह शुद्ध वायु की वजह से, सूर्य के प्रकार की प्रकाश की वजह से, प्राकृतिक वातावरण अगर अच्छा वातावरण हो और उचित मात्रा में पौष्टिक भोजन द्वारा बढ़ाई जा सकती है, यानी कि इन सभी चीज़ों से हम अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा सकते हैं। अगर अच्छी शुद्ध हवा होगी, सूर्य का प्रकाश हम लेंगे यानी कि विटामिन डी मिलता है जिससे प्राकृतिक वातावरण अच्छा होगा अगर हमारे आसपास का, और अच्छी जो अच्छा भोजन करता है तो उस व्यक्ति की जो है इम्यूनिटी बढ़ जाती है, यानी कि बीमारियों से लड़ने की जो शरीर की क्षमता है वो बढ़ जाएगी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, दूध को संतुलित भोजन क्यों कहा जाता है? आंसर देखें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत बहुत बार ये क्वेश्चन आ चुका है। संतुलित भोजन वह होता है जिसमें सभी आवश्यक तत्व विद्यमान हो। दूध में सभी प्रकार के आवश्यक तत्व होते हैं। दूध के अंदर 3.6 प्रतिशत जो है परसेंट वसा होता है, 3.4 परसेंट प्रोटीन होता है और 4.8 परसेंट जो है कार्बोहाइड्रेट होता है, 0.7 परसेंट नमक मिलता है और 7.5 परसेंट इसमें पानी होता है यानी कि जल होता है। छोटे बच्चों तथा रोगियों को केवल दूध ही दिया जाता है क्योंकि उनकी खुराक का कार्य करता है, यानी कि जो छोटे बच्चे होते हैं और जो बीमार व्यक्ति होते हैं यानी कि जो बीमार हैं उनको खुराक के तौर पर दूध ही दिया जाता है। माँ का दूध बच्चों के लिए सर्वोत्तम आहार, यानी कि छोटे बच्चे के लिए जो माँ का दूध है वही सबसे अच्छा आहार माना जाता है। शरीर के उचित विकास एवं स्वास्थ्य के लिए दूध एक तरह से संतुलित भोजन का कार्य करता है, यानी कि शरीर के विकास के लिए जो है और अच्छे स्वास्थ्य के लिए दूध एक संतुलित भोजन की तरह कार्य करता है। दूध में भोजन के सभी आवश्यक तत्व होने के कारण इसे संतुलित भोजन कहा जाता है, यानी कि दूध के अंदर जो है भोजन के जितने भी आवश्यक तत्व होते हैं वो सभी पाए जाते हैं, इसी वजह से ही दूध को जो है संतुलित भोजन कहा जाता है।
उसके बाद है very short answer type question, तीन तीन नंबर वाले क्वेश्चन आएंगे। पहला क्वेश्चन देखें तीन नंबर के अंदर, राष्ट्र राष्ट्र झंडे के तीन रंगों की विशेषताएं बतानी है। यहाँ पर आंसर देखें, राष्ट्रीय झंडे में तीन रंग की पट्टियाँ होती हैं जिनकी निम्नलिखित विशेषताएं होती हैं। पहला, केसरिया रंग। केसरिया रंग पट्टी वीरता व बलिदान की प्रतीक होती है, यानी कि जो केसरिया रंग है वो वीरता और बलिदान का प्रतीक है। सफ़ेद रंग की पट्टी शांति व पवित्रता की प्रतीक होती है, यानी कि सफ़ेद रंग जो है शांति के लिए और पवित्रता का प्रतीक है। हरे रंग की पट्टी हरियाली व समृद्धि का प्रतीक है और हरा रंग जो है हरियाली का और समृद्धि का प्रतीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर टेन, देश के प्रत्येक नागरिक के चार कर्तव्य लिखो। आंसर देखें, देश के प्र, के प्रत्येक नागरिक नागरिक को निम्न कर्तव्यों का पालन करना चाहिए। पहला कर्तव्य है, एक देशभक्त को देश की एकता एवं अखंडता की रक्षा के लिए कार्य करना चाहिए, यानी कि देश के हर एक नागरिक को देश की एकता के लिए और उसकी अखंडता की रक्षा करने के लिए कार्य करना चाहिए। राष्ट्र के विकास के लिए कार्य करना चाहिए, यानी कि देश के सभी नागरिकों को देश के विकास के कार्यों के लिए कार्य काम करना चाहिए। देश की प्राकृतिक संपदा की रक्षा करनी चाहिए, यानी कि जितने भी प्राकृतिक स्रोत हैं, संसाधन हैं, उनकी रक्षा करनी चाहिए। राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम के आदर्शों का पालन करना चाहिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, हैजा रोग के लक्षण, कारण और बचाव के उपाय लिखो। आंसर देखें, हैजा एक खतरनाक रोग है। यह रोग पानी द्वारा, मक्खियों द्वारा, फल, दूध और सब्जियों द्वारा फैलता है, यानी कि हैजा जो है एक खतरनाक बीमारी है और इस ये जो फैलता है पानी की वजह से, मक्खियों की वजह से, फल की वजह से, दूध और सब्जियों द्वारा ये रोग फैलता है। इसके लक्षण हैं, पहला लक्षण है इस रोग में उल्टी और दस्त आते हैं। रोगी को पेशाब रुक रुक का रुक रुक कर आता है और रोगी बहुत कमज़ोर हो जाता है और इसके शरीर का ताप भी तापमान भी कम हो जाता है, यानी कि जो व्यक्ति बीमार है वो कमज़ोर भी हो जाएगा और उसके शरीर का जो तापमान है वो भी कम हो जाएगा। उसके बाद कारण हैजा रोग फैल जो है होने के कारण बताए गए हैं। पहला कारण है यह रोग पानी, पके हुए फल आदि का सेवन करने से व्यक्ति को हो जाता है, यानी कि पानी की वजह से और जो फल अधिक पक जाते हैं उनकी वजह से ये व्यक्ति को ये बीमारी हो सकती है। मक्खियों मक्खियाँ भी इस रोग को फैलाने में सहायक हैं। कई बार मनुष्य भी एक स्थान से दूसरे स्थान पर यह रोग फैलाते हैं, यानी कि जो बीमार व्यक्ति है दूसरे स्थान पर जाता है तो वहाँ पर भी ये जो है बीमारी फैल सकती है। इस रोग से ग्रस्त व्यक्ति देखने में स्वस्थ होते हैं, यानी कि व्यक्ति जो है देखने में स्वस्थ लगेगा, परंतु उसमें हैजे के जीवाणु होंगे, लेकिन उसके अंदर जो है हैजे के जीवाणु होते हैं, जो मल मूत्र आदि द्वारा दूसरे लोगों तक पहुँच जाते हैं। उसके बाद है बचने के उपाय। हैजे से बचने के लिए इस रोग का यानी कि हैजे का टीका लगवाना चाहिए। गले सड़े फलों आदि का सेवन नहीं करना चाहिए, यानी कि जो फल पक चुके, ज़्यादा पक चुके हैं, सड़ चुके हैं, उनको उनको नहीं खाना चाहिए। खाने पीने की वस्तुओं को मक्खियों से बचाकर रखना चाहिए। उसके बाद लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो मैंने लिख दिए हैं। इनका, इन क्वेश्चनों का सोल्यूशन भी मैं जल्द ही अपने चैनल पर अपलोड करूँगा, तो आप जो हैं इन क्वेश्चनों को ज़रूर पढ़ें। ये सभी जो हैं इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं।